हमारी सरकार ने जब से संविधान हत्या दिवस मनाने का निर्णय लिया है तो संविधान की रक्षा के का स्वांग रचने वाले बहुरूपियों के हृदय में बड़ी वेदना शुरू हो गई है। और वो ये कह रहे हैं कि 50 साल पुरानी बात की आवश्यकता क्यों है। जो लोग खुद सीधे 80-85 साल पीछे जाकर ये दावा करने लगते हैं हर बात में कि आजादी की लड़ाई उनका वन एंड एक्सक्लूसिव कॉपीराइट था, वो उस स्वतंत्रता संग्राम में बलिदानियों के बलिदान के बाद पाई हुई स्वतंत्रता के साथ क्या किया, ये आज की पीढ़ी को जानने की आवश्यकता है। बहुत स्पष्ट रूप से मैं देश की जनता को याद दिलाना चाहता हूं, क्योंकि आज की डेट में जो लोग 60 या 62 वर्ष से कम आयु के हैं, उनकी लिविंग मेमोरी में या उनकी जीवंत स्मृति में आपातकाल का विषय नहीं है। आपातकाल वो था, संविधान की हत्या क्या होती है यह समझने की आवश्यकता है। पॉइंट नंबर 1, देश के सभी नागरिकों के अधिकार समाप्त कर दिए गए थे, सभी मूल अधिकार समाप्त कर दिए गए थे। यहां तक कि कोर्ट की प्रोसीडिंग में यह भी बात आई है कि आपके स्वतंत्र घूमने का अधिकार और जीवन का अधिकार भी समाप्त था। इस प्रकार की भी आ, समाचार और सूचना आई थी कि अगर कोई किसी को गोली भी मार दी जाए और पुलिस कुछ भी कर रही हो तो मिलॉर्ड आप सिर्फ देखते रह सकते हैं। पॉइंट नंबर 2, यदि आपको पुलिस पकड़ ले जाए तो आप कोर्ट में नहीं जा सकते थे। डीआईआर और मीसा दो ऐसे रूल थे, डिफेंस ऑफ इंडिया रूल और maintenance of internal security act, जिसके तहत आपको कोर्ट में जाने यानी बेल के लिए, बेल मिलना एक चीज है, बेल के लिए अप्लाई करने का अधिकार नहीं था। पॉइंट नंबर 3, डिफेंस ऑफ इंडिया रूल इस पॉइंट पर भी लग सकता था कि अगर किसी सार्वजनिक स्थल पर खड़े होकर आप सिर्फ इतना बोल दें कि इंदिरा गांधी की सरकार हटानी है, इतने में आपको इस प्रावधान के तहत जेल में डाला जा सकता था जिसमें आप बेल के लिए भी अप्लाई करने के हकदार नहीं थे। पॉइंट नंबर 4, सारा विपक्ष जेल में था। पॉइंट नंबर 5, सिर्फ राजनीतिक नेता नहीं थे, सवा लाख से डेढ़ लाख लोग, आम जनता और राजनीतिक कार्यकर्ता 18 महीने जेल में रहे।
तो विषय सिर्फ इतना साधारण नहीं था। पॉइंट नंबर पांच, अड़तीसवां और उनतालीसवां संविधान संशोधन करके सरकार के किसी भी निर्णय पर न्यायिक समीक्षा का अधिकार समाप्त कर दिया गया था। यानी न्यायालय सरकार के किसी भी निर्णय की कोई टीका टिप्पणी समीक्षा नहीं कर सकता था। और पॉइंट नंबर छह, संविधान की प्रस्तावना, जिसे बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान की उद्देशिका, प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, जिसे संविधान की आत्मा कहा था, उस संविधान की आत्मा को बदल दिया गया था। उसमें सेकुलर और सोशलिस्ट वर्ड डाल दिया गया था, तब जब विपक्ष पूरा जेल में था। इसलिए, और यह क्यों किया गया था यह भी ध्यान देने की आवश्यकता है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री जी का एक प्रसिद्ध बाइट है जिसमें वो कह रहे हैं कि इंदिरा गांधी जी में साहस था, इसलिए उन्होंने आपातकाल लगाया। और पॉइंट नंबर छह के बाद पॉइंट नंबर सात, मामला सिर्फ इतना नहीं था, देश से ऊपर एक नेता को कर दिया गया था, इंदिरा इज इंडिया कर दिया गया था। तो ये Congress के सात कृत्यों के साथ जवाब हमें आज चाहिए। संविधान की सात तरीके से हत्या करने वाले लोग। और इंडिया इज इंदिरा का नारा Congress के तत्कालीन राष्ट्रीय अध्यक्ष देवकांत बरुआ का था, और इजराइल हमास पे संघर्ष पे प्रस्ताव पारित करने वाली Congress वर्किंग कमेटी ने आज तक आपातकाल के की आलोचना करते हुए, इंदिरा जी की आलोचना करते हुए और डीके बरुआ के इस वक्तव्य की निंदा करते हुए प्रस्ताव नहीं पारित किया है। अगर आप ऐसी किसी चीज पे प्रस्ताव पारित कर सकते हैं, मुझे दिखाएं वो सीडब्ल्यूसी का कहां प्रस्ताव है कि हमने माफी मांगी, हमने निंदा की, और देश से ऊपर एक नेता को कर दिया। और यह विचार प्रेरित कहां से था? मैं पहले भी बोल चुका हूं सदन में और आपको रिपीट करता हूं कि 1934 में नाजी पार्टी का न्यूरेमबर्ग में कन्वेंशन हुआ, जिसमें नाजियों की बड़ी प्रसिद्ध फिल्म थी ट्रायम्फ ऑफ द विल. उसका मंचन कराने के बाद हिटलर के राइट हैंड आदमी रुडोल्फ हेस ने एक नारा लगवाया था, Hitler is Germany and Germany is Hitler. ठीक वही भाव, Indira is India and India is Indira. इसलिए संविधान की हत्या क्या होती है यह समझने की आवश्यकता है। और मैं एक और बात कहता हूं, यह तो सिर्फ उसकी पीक थी, यह हुआ क्यों था? महत्वपूर्ण बात यह भी है, यह हुआ क्यों था? आज शिवसेना के एक नेता संजय राउत जी ने यह कहा है कि आपातकाल इसलिए जरूरी था कि एनार्की हो गई थी। मैं पूछना चाहता हूं इंडी गठबंधन के लोगों से कि जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में हो रहा वह पवित्र जेपी आंदोलन एनार्की था। मैं लालू प्रसाद यादव जी से पूछना चाहता हूं, अखिलेश यादव जी से पूछना चाहता हूं कि आपके पिताजी मुलायम सिंह यादव जी एनार्की के हिस्से थे। सत्ता लोलुपता में आज अपने ऊपर आप अराजकता का स्टैंप भी लगाने को तैयार हो गए। और अब मैं बताना चाहता हूं कि वो एनार्की क्या थी, ये Emergency लगी क्यों थी। भारत के इतिहास में एक ही उदाहरण है जब किसी प्रधानमंत्री को चुनावी धांधली और चुनाव में भ्रष्टाचार का दोषी पाया गया। श्रीमती इंदिरा गांधी को इलाहाबाद उच्च न्यायालय के द्वारा, यह आरोप नहीं था, न्यायालय के द्वारा दोषी पाया गया और इस कारण से उनकी सदस्यता समाप्त कर दी गई। वो सुप्रीम कोर्ट गई, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सदस्यता तो रहेगी परंतु आपकी सांसद के रूप में कोई काम नहीं कर सकती, छह साल लड़ने प्रतिबंध था, आप सदन की कार्रवाई में भाग नहीं ले सकती, वोटिंग नहीं कर सकती। तब ये Emergency लगाकर वो जो संविधान का अड़तीसवां और उनतालीसवां संशोधन था वो रेट्रोस्पेक्टिवली लगाया गया, यानी भूतलक्षी प्रभाव से लगाया गया कि और प्रधानमंत्री पर कोई टिप्पणी कोर्ट नहीं कर सकता, प्रधानमंत्री के किसी निर्णय की कोई समीक्षा नहीं कर सकता। इसलिए संविधान की उस घनघोर और दुर्दांत हत्या की स्मृति के लिए यह आवश्यक है। और यह क्यों हुआ यह भी मैं बता देता हूं। ऐसा नहीं कि सब कुछ सिर्फ 1975 में हुआ, उससे पहले। और मैं एक और आज एक गंभीर सवाल करना चाहता हूं। बहुत सी फॉरेन की इंटेलिजेंस एजेंसीज की रिपोर्ट्स जो डीक्लासिफाइड हो चुकी हैं और कईयों ने पब्लिश भी किया है। मैं इस कैविएट के साथ बोल रहा हूं, Congress पार्टी को उसमें अगर आपत्ति है और हिम्मत है तो उन पर मुकदमा करना चाहिए। Mitrokhin's archive, KGB and the part, KGB and the world part two, जिसमें भारत का उल्लेख है, उसमें तो क्या-क्या वर्णन है कि Emergency के दौरान विदेश की शक्तियां किस ढंग से भारत की सत्ता को संचालित कर रही थीं, कहां-कहां तक हस्तक्षेप कर रही थीं। क्यों नहीं तक Congress ने आज तक उन पर मुकदमा किया या आपत्ति की? तो मैं आज पूछना चाहता हूं कि आज ये जो बहुरूपिया स्वांग बनाकर आए हुए हैं, संदेह उत्पन्न होता है कि आज कौन सी शक्तियां संचालित कर रही हैं, क्योंकि ये चुनाव भारत के इतिहास का पहला चुनाव था जब किसी विदेश में बैठे हुए धन कुबेर ने बाकायदा बयान दिया था प्लेज करते हुए कि मैंने एक बिलियन डॉलर रखा हुआ है मोदी जी को सत्ता से बाहर करने के लिए। तो मैं इसलिए कह रहा हूं Emergency के समय में भी, और मैं कई किताबें गिना सकता हूं, पर मैंने एक का नाम इसलिए लिया है कि इनको हिम्मत हो तो इनके उस पर जाकर प्रतिवाद करना चाहिए, जिसने कहा था कि उस समय किस सीमा तक सरकार पर शिकंजा था विदेशी शक्तियों का।
अब उल्लेखनीय बात यह है कि आज वो सारे लोग जिनका खुद का के ऊपर जुल्म हुआ था, वो जुल्म करने वाले के साथ खड़े हो गए। अब मैं याद दिलाना चाहता हूं, यह प्रवृत्ति इनकी हमेशा से थी। जवाहरलाल Nehru जी की सरकार के समय में पहला कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किस बात के लिए हुआ था? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को कर्टेल करने के लिए। और वो भी कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में, यानी जब तक चुनाव भी नहीं हुआ था। अरे भाई, चुनाव होंगे तब लोग बोलना शुरू करेंगे तो आपको आपत्ति समझ में आती है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के माध्यम से परिवर्तन कर दिया था, यह बात भूली जा सकती है क्या? और मैं कोट करना चाहता हूं, बाबा साहब अंबेडकर इतने दुखी हो गए थे और उन्होंने उनकी पीड़ा जो थी संविधान के साथ जिस प्रकार का छल किया गया था Nehru जी की सरकार के द्वारा, उसे मैं वो शब्द जो उन्होंने उस पीड़ा में व्यक्त किए थे, मैं वो शब्द यहां पर बोलना उचित नहीं समझता हूं, पर रेफरेंस आप लोगों को दे रहा हूं। उन्नीस मार्च उन्नीस सौ पचपन राज्यसभा की प्रोसीडिंग में उन्होंने कहा कि मैंने तो एक पवित्र मंदिर बनाया था देवता को स्थापित करने के लिए, और उसको किस प्रकार से उस मंदिर के साथ क्या किया गया है, ये उनके शब्दों में कोई भी व्यक्ति जाकर स्वयं पढ़ सकता है। संविधान की हत्या उस समय होती थी कि यदि केवल एक आर्टिकल लिख दे कोई व्यक्ति कि मुझे Nehru की कार्यशैली में हिटलर की छवि नजर आती है, तो मजरूह सुल्तानपुरी दो साल जेल में रहते थे। संविधान की हत्या यह थी कि अगर किशोर कुमार यह कह दें कि मैं Congress के द्वारा प्रायोजित एक पब्लिक प्रोग्राम में नहीं जाऊंगा, तो ऑल इंडिया रेडियो पर सारे गाने बंद हो जाते थे। और फिर इसके उपरांत अभी आप हाल, और यह प्रवृत्ति मुसलसल चलती रही। जब राजीव गांधी जी आए तो याद करिए, पोस्ट एंड टेलीग्राफ एक्ट क्या था कि आपकी चिट्ठी कोई भी खोल के पढ़ सकती थी सरकार, यह एक्ट लाया गया था। और अगर उसमें आपत्तिजनक कोई बात हो तो आप पे कार्रवाई भी की जा सकती थी। वो तो ज्ञानी जैल सिंह जी ने उसको रख लिया, अन्यथा आज सोचे, मैं पूछना चाहता हूं संविधान के रक्षा के इस बहुरूपीय गैंग वालों से कि भाई अगर कोई आपसे कहे कि आपका सारा ईमेल, व्हाट्सएप सब कुछ सरकार पढ़ सकती है और पढ़े हुए के आधार के ऊपर आप पे कार्रवाई कर सकती है, यह था पोस्ट एंड टेलीग्राफ एक्ट। संविधान की हत्या यह थी कि पांच हजार सिखों की हत्या के बाद सर्वोच्च पद पर बैठा हुआ व्यक्ति कहे कि बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है। और संविधान की हत्या यह थी जिसे अभी चंद दिन पहले सर्वोच्च न्यायालय ने नलीफाई किया है कि यदि शरिया और सर्वोच्च न्यायालय में मतभेद हो जाए तो सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय को रौंद कर संविधान को से ऊपर शरिया को कर दिया जाए, यह संविधान की हत्या थी। यदि कोई अखबार आपसे सवाल पूछना शुरू कर दे तो उस अखबार की बिजली काटकर उस पर छापा मार दिया जाए। वो आपको याद होगा जब राजीव गांधी जी से सवाल पूछने शुरू किए गए थे, वो थी संविधान की हत्या।
अब आइए 1980 में मैं याद दिलाना चाहता हूं, जब इंदिरा जी वापस सरकार में आई, Congress पार्टी से पूछना चाहता हूं, विपक्ष की सारी सरकारें बर्खास्त कर दी गई राज्यों की। All the state governments were dismissed in 1980। क्या प्रीटेक्स्ट पे? कि केंद्र में चूंकि आपकी पार्टी चुनाव हार गई है, इसलिए अब आपका कोई नैतिक अधिकार नहीं है कि आप सत्ता में बने रहें। यह थी संविधान की हत्या। नरसिम्हा राव का समय आता है, आप सोचिए, हमारी तीन सरकारें बर्खास्त की जाती हैं, किस बात पे? हिमाचल, राजस्थान, मध्य प्रदेश की सरकार किस बात पे बर्खास्त की जाती है? यह थी संविधान की हत्या। और मैं संविधान की हत्या का एक और उदाहरण देना चाहता हूं। यूपीए वन सरकार जो सोनिया जी की छत्र छाया में सुपर PM के द्वारा चल रही थी, मनमोहन सिंह जी के द्वारा, पहली बात सर्वोच्च संवैधानिक निर्णय लेने की एग्जीक्यूटिव बॉडी यूनियन कैबिनेट से ऊपर नेशनल एडवाइजरी काउंसिल बनाई। यह संविधान की हत्या नहीं थी। एनएसी के चेयरमैन का पद असंवैधानिक था, लोग भूल गए। मार्च 2006 में सोनिया जी को इस्तीफा देना पड़ा था ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के मुद्दे पे, क्योंकि नेशनल एडवाइजरी काउंसिल का चेयरमैन का पद असंवैधानिक हो गया था। जब उन्होंने इस्तीफा दिया, दोबारा चुनाव लड़ी। इस बीच में यूपीए सरकार ने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके एनएसी चेयरमैन के पद को ऑफिस ऑफ प्रॉफिट से बाहर कर दिया। यह थी संविधान की हत्या। और मैं इसमें एक चीज याद दिलाना चाहता हूं जिसे विशेषकर बिहार के लोग ध्यान करें। 2005 में जब एनडीए की सरकार को बर्खास्त किया गया तो Congress के ही पूर्व कानून मंत्री स्वर्गीय हंसराज भारद्वाज जी ने पूर्व मुख्य न्यायाधीश जस्टिस सब्बरवाल की स्मृति में आयोजित एक कार्यक्रम में बोला था कि मुझे कहा गया था कि मैं चीफ जस्टिस से मिलकर उनसे यह प्रयास करूं कि निर्णय सरकार के पक्ष में आए। यह कौन कह रहा है? Congress के तत्कालीन कानून मंत्री बोल रहे हैं। परंतु जस्टिस सब्बरवाल के से मैं मिला, मैंने उनसे चाय पिया, मगर उनका एटीट्यूड देखकर मेरा साहस नहीं हुआ। यह है कानून की हत्या की पहले असंवैधानिक तरीके से सरकार को बर्खास्त करो। और आप ये भी याद करिए, उस समय बिहार के राज्यपाल बूटा सिंह जी थे, सर्वोच्च न्यायालय का कमेंट क्या था, मैं कोई टिप्पणी नहीं कर रहा हूं, इतना घातक कमेंट है कि यह थी संविधान की हत्या। और मैं याद दिलाना चाहता हूं, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने अपनी किताब द टर्निंग पॉइंट में लिखा कि उनसे मास्को में साइन करवाए गए थे, वो इतने दुखी थे कि लौट के आने के बाद उन्होंने अपना इस्तीफा देने का मन बना लिया और इस्तीफा उन्होंने तत्कालीन उपराष्ट्रपति भैरव सिंह शेखावत जी को भेजा। जब यह बात पता चली, मनमोहन सिंह उनसे मिलने के लिए आए और यह बात डॉक्टर कलाम ने अपनी किताब टर्निंग पॉइंट में लिखी है और उनसे अनुरोध किया डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कि कृपया आप ऐसा ना करें, अन्यथा सरकार गिर जाएगी।
डॉक्टर कलाम ने कहा कि प्रधानमंत्री के इस प्रकार की याचना पर मैंने भारी मन से वह इस्तीफा वापस लिया। यह है संविधान की हत्या। इसलिए मैं बताना चाहता हूं, और उसके बाद यह सिलसिला सिर्फ यहीं पर नहीं रुका है, उसके उपरांत अगर आप आगे बढ़ते चले जाएं तो आज जब इनकी सरकार आ भी जाती है राज्यों में, तो क्या होता है? आज जिस ढंग से जरा सा विरोध में लिखने वाले लोगों के ऊपर कार्रवाई हो रही है, वो क्या है? वो तो एक पक्ष छोड़ दीजिए। मैं पूछना चाहता हूं, संविधान यह कहता है कि संसद के द्वारा पारित कानून के विरुद्ध कोई राज्य की सरकार कार्रवाई नहीं कर सकती, यह उसकी बाध्यता है। सीएए संसद के द्वारा पारित कानून था, इंडी गठबंधन की राज्य सरकारों की विधानसभाओं ने सीएए के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया कि हम नहीं मानेंगे। यह है कानून की, यह है संविधान की हत्या। केंद्रीय एजेंसियों को काम नहीं करने देंगे, यह है संविधान की हत्या। और इतना ही नहीं, बहुत से लोगों को ध्यान नहीं है तो मैं याद दिला देना चाहता हूं, संविधान की हत्या क्या होती है। बहुत सी ऐसी बातें हैं जो केरल की बात लोगों को उत्तर भारत में पता नहीं होती। केरल विशेषकर जहां अभी तक rahul gandhi जी सांसद रहे और अब प्रियंका जी वहां से सांसद की प्रत्याशी होने जा रही हैं। मार्च 2006 में केरल की विधानसभा ने एक सर्वसम्मत प्रस्ताव पारित किया कि कोयम्बटूर हमले के मुख्य आरोपी अब्दुल नसीर मदनी, जो तमिलनाडु की जेल में है, उसे रिहा कर दिया जाए। विधानसभा ने प्रस्ताव पारित किया है और 117 के 117 एमएलए, सारे कांग्रेसी और सारे कम्युनिस्ट ने प्रस्ताव के समर्थन में वोट किया है। यह संविधान की हत्या नहीं है कि संवैधानिक संस्था के द्वारा एक आतंकवाद के आरोपी के पक्ष में प्रस्ताव पारित होना, यह नहीं है कि बयान देना, कॉन्स्टिट्यूशनल एपरेटस का उपयोग। और इसलिए हम ये कहना चाहते हैं कि जब जब इनके हाथ में सत्ता आई है तब तब संविधान की हत्या हुई है। जितनी इनके हाथ में सत्ता आई है, अगर राज्य में आई है तो उतनी संविधान की हत्या की गई है। और 1975 उसका सबसे गहरा और काला अध्याय है। ये तो भारत की जनशक्ति की, भारत की लोकतंत्र की शक्ति की प्राण शक्ति थी जिसने उसके ऊपर विजय प्राप्त करने में सफलता हासिल की। इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि कल तक जो संविधान को की हत्या के मुसलसल गुनहगार हैं, कल तक संविधान की हत्या के जो मुसलसल गुनहगार हैं, वही आज संविधान बचाओ के फर्जी झंडा बरदार हैं। धन्यवाद।
कंटिन्यूअस, मुसलसल, मुसल मतलब पूरा, मुसलसल मतलब कंटिन्यूटी, निरंतरता में।
आनंद.
सर, सर, Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस पर ट्वीट किया है कि पिछले 10 सालों से आपकी सरकार ने हर दिन संविधान हत्या दिवस के रूप में ही मनाया है।
आ, मुझे लगता है जब उनको इतना बताया जा चुका है, अच्छा चलिए बाकी तो छोड़ दीजिए। खड़गे जी सदन के पटल पे खड़े होके बोल चुके हैं, मैं तो जो हूँ सोनिया जी की वजह से हूँ। ये बताइए नेता प्रतिपक्ष बड़ा है या सांसद बड़ा है? और उन्हें याद नहीं है कि संविधान के द्वारा सर्व-, निर्धारित सर्वोच्च संस्था कैबिनेट का प्रस्ताव फाड़ने वाले, यह संविधान की हत्या नहीं है। तो इसलिए मुझे लगता है कि यह भी उनको किसी से कहलवाया गया है।
Mohit Bhatt.
Sudhanshu जी, जब संजय राउत ने बयान दिया, उन्होंने जब जस्टिफाई किया ना किया कह के, उन्होंने ये भी कहा कि अगर अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री होते तो वो भी Emergency लगाते, तो जस्टिफाई करने के लिए उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी जी का भी नाम लिया। कैसे देखते हैं पूरे जो बयान है?
ये हास्यास्पद और विडंबनापूर्ण है। अटल बिहारी वाजपेयी जो स्वयं जेल में रहे, वो कह रहे हैं कि वो लगाते। और वैसे एक बात बताऊँ आपको, जब Emergency खत्म हुई थी तो उसके बाद रामलीला मैदान में एक रैली हुई थी, सबने बोला था, उसमें अटल जी ने एक शेर बोला था, वो मुझे पूरा नहीं याद है। उन्होंने कहा था, मिल के बैठे हैं चंद दीवाने, कहने सुनने के हैं बहुत सारे अफसाने, जरा खुल के दिल की बात तो कर लें, कल क्या हो कोई क्या जाने। <laughs> ये तो अटल जी बोले थे भाई उस रैली में कि कोई भरोसा नहीं, Congress आ जाए तो उसके बाद फिर हो जाए। तो मुझे लगता है कि Congress की, आ, मैं कहूँगा कि Congress के आगे नतमस्तक होने की एक सीमा होनी चाहिए और शिवसेना को कम से कम सत्ता लोलुपता में अराजकता जैसा शब्द जेपी और उस आंदोलन से जुड़े सारे नेताओं में, उसमें चौधरी चरण सिंह जी, कर्पूरी ठाकुर जी, बहुत बड़े-बड़े लोग आज के समय में उनके साथ खड़े हुए, लालू जी, मुलायम जी, डीएमके के नेता, अटल जी, आडवाणी जी, मुझे लगता है सबको अराजक कहना यह भारत के लोकतंत्र की संघर्ष क्षमता का अपमान करना है।
Piyush Mishra, India Today.
Sir, ये आप वो ये बात ये भी कह रहे हैं कि RSS और बाला साहब ठाकरे ने समर्थन किया था Emergency का, Emergency का समर्थन किया था, वो संजय राउत ये भी कह रहे हैं, तो इस पर क्या है आपका पक्ष अगर आप कह रहे हैं?
अगर उनको 50 साल पुरानी बात याद है और 90-93 में क्या कहा था, इतना भूल जाते हैं। उसके बाद यदि आप बात करने का प्रयास करते हैं तो स्वर्गीय बाला साहब ठाकरे जी के विचार 1990 में क्या थे Congress के बारे में, 95 में क्या थे, 2000 में क्या थे, 2005 में क्या थे।
और अब तो वीडियो अवेलेबल है कि क्या थे। मुझे लगता है मैं सिर्फ आज उनसे बात कहना चाहता हूं कि वो सिर्फ ये बता दें कि जेपी अराजक थे क्या, और वो ये बता दें कि बाला साहब ठाकरे के बारे में जो Congress ने कहा, श्री कृष्णा कमीशन की रिपोर्ट में कैसी अपमानजनक बातें कही गई हैं, क्या वो उन बातों के लिए Congress से क्षमा मंगवाए हैं या उसके बाद भी उनके सिजदे में सर झुकाए हैं?
Thakur Ravindra Singh Zee News.
Sir, लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, हत्या की बात कही जा रही है। जम्मू कश्मीर में उमर abdulla हो, सबने ये कहा है कि लोकतंत्र की तो हत्या अब जम्मू कश्मीर में हो रही है, क्योंकि एलजी को चुनाव से पहले ही, घोषणा से पहले ही पावर कर दिया, पावर दे दिया गया है और जो वहाँ चीफ मिनिस्टर होगा वो भीख मांगेगा एलजी से कि हमारा PM नियुक्त कर दीजिए।
देखिए, अभी अभी चुनाव संपन्न हुए हैं। बारामूला और अनंतनाग में भी अड़सठ परसेंट और बहत्तर परसेंट पोलिंग हुई है। ये पहली बार ऐसा हुआ कि ग्राम पंचायत के भी, पंचायत स्तर तक के भी चुनाव हुए हैं। तो लोकतंत्र वास्तविक अर्थों में कश्मीर में उभर के सामने आ रहा है। हाँ, जिन्होंने लोकतंत्र के नाम पर कश्मीर को तीन परिवारों की जागीर बना के रखा था, उनकी जागीरदारी खिसकती हुई नजर आ रही है, इसलिए उनके दिल का यह दर्द समझा जा सकता है,
Asif ANI.
Sanjay Raut ये भी कह रहे हैं कि मोदी सरकार जो आपकी सरकार है वो कुछ कर नहीं पा रही, इसलिए इस तरह के कानून लाके इस तरह के दिवस मना रहे हैं।
सर इसमें ऐड कर लेती हूँ। सर उन्होंने ये भी कहा है कि जिस दिन मोदी गवर्नमेंट का रिजीम शुरू हुआ था तब से जो कॉन्स्टिट्यूशन की हत्या है या संविधान की हत्या वो होना शुरू।
जिसमें वो खुद शामिल थे पांच साल तक। मतलब किसी भी बात को डिफेंड करने में कम से कम इतना तो ध्यान रखना चाहिए कि महोदय, मतलब आप क्या कहना चाह रहे हैं। शिवसेना तो पांच साल तक हमारी सरकार में थी और वो कह रहे हैं 2014 से भी पहले की बात। इसलिए मुझे लगता है और कुछ नहीं है, किसी भी बात को कहने की जो गंभीरता है तथ्यों के आधार के ऊपर, उसे ध्यान रखकर बोलना चाहिए। आप आज के राजनीतिक स्वार्थ के चक्कर में देश और देश के पुरखों की और अपनी पार्टी के पुरखों की इतनी अवमानना मत करिए।
Himanshu Times Now Bharat.
Jammu Kashmir के एलजी की पावर को बढ़ाया गया है, इसके पीछे का मकसद क्या माना जा रहा है, क्योंकि इसका विरोध लगातार पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से हो रहा है, तो आखिर उद्देश्य क्या रहा?
नहीं, जम्मू कश्मीर अब एक केंद्र शासित राज्य है, तो केंद्र शासित राज्य में जिस प्रकार की शक्तियां एलजी के हाथ में होती हैं, सिर्फ संविधान की उसी व्यवस्थाओं के अनुरूप ही यह कार्य किया गया है। दूसरा, आपको भी पता है कि इस समय कश्मीर देश के सबसे संवेदनशील राज्यों में से एक है। हमने आतंकवाद पर पूरे देश में प्रभावी नियंत्रण पा लिया है। अभी सिर्फ दक्षिण कश्मीर के चार पांच जिले ऐसे हैं जहां उसका प्रभाव है, तो उस संवेदनशीलता को भी ध्यान में रखकर यह निर्णय लिया गया है। तो यह निर्णय पूरी तरीके से संवैधानिक व्यवस्थाओं और राष्ट्रीय सुरक्षा को ध्यान में रखकर लिया गया है। इसमें कोई राजनीति।
Gaurav News.